दवाई वाला तो सबका इलाज होना ही चाहिए।
जो सरकार में चल रहा था महाराज जी कुछ
वो आईएमए का भी इलाज हो गया, वो अच्छी बात है।
महाराज जी आपने कहा था सोमवार से ड्रग माफियाओं के खिलाफ अभियान चलाएँगे।
एक मिनट यार।
वो तो शुरू कर दिया ना कल से।
क्या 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 रहा?
देखो हमने, देखो हमारी दुश्मनी किसी भी संगठन से हो नहीं सकती, और सब जितने भी अच्छे डॉक्टर्स हैं वो तो इस धरती पर भगवान के भेजे हुए देवदूत हैं, वो तो धरती के लिए वरदान है। बाकी कोई डॉक्टर होकर के भी कोई यदि उल्टा पुल्टा करता है वो तो किसी इंडिविजुअल की गलती है, वो किसी पैथी की गलती नहीं है। हाँ देखो, प्रधानमंत्री जनौषधि केंद्र इसलिए खोलने पड़े कि जो जेनरिक दवाइयाँ, जो मूल औषधियाँ हैं, उनके स्थान पर लोगों ने ब्रांडेड औषधियाँ वो 10-10 गुना, 20-20, 50-50, 100-100 गुना, 200-200 गुना रेट पर बेचनी शुरू कर दी। तो हम ये चाहते हैं कि किसी को पहले तो जो है दवाओं के नाम पर शोषण ना हो, और फिर गैर ज़रूरी दवा, गैर ज़रूरी ऑपरेशन, इनसे सब लोग बचें। और इमरजेंसी ट्रीटमेंट है, सर्जरी है, उसके लिए तो एलोपैथी श्रेष्ठ है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। लेकिन बाकी जो लाइफस्टाइल डिजीज़ हैं, जेनेटिक डिजीज़ हैं, इनक्यूरेबल डिजीज़ हैं, उनका क्योर भी यहाँ योगग्राम निरामयम में हमारे योग आयुर्वेद में सदियों पुरानी हमारे पूर्वजों की ज्ञान परंपरा में ये इतनी सी बात है और इसमें कोई विवाद नहीं है।
महाराज जी तीसरी उसका लेकर लेकर क्या कहेंगे?
हाँ?
तीसरे चरण को लेकर क्या कहेंगे महाराज जी जो तीसरा बताया जा रहा है बच्चों को लेकर?
कोरोना की तीसरी वेव जो आ रही है।
तीसरी लहर।
तीसरी लहर, देखिए कोरोना की लहरें तो आती रहेंगी। एक तरफ आदरणीय मोदी जी ने 21 जून से ऐतिहासिक घोषणा कर दी है कि सबको मुफ्त वैक्सीन लगेगी, तो डबल वैक्सीन की डोज लगवाएं और साथ योग आयुर्वेद की डबल ताकत और पालें, तो ऐसा सुरक्षा कवच तैयार हो जाएगा कि हिंदुस्तान में हमारा तो संकल्प है एक भी व्यक्ति की मौत कोरोना से फिर नहीं होगी।
अब तो महाराज जी वो भी जो
महाराज जी आप कब तक लगवा रहे हैं वैक्सीन?
जल्दी लगवा लेंगे।
की बात कर रहे हैं जो बीजेपी
हाँ?
कोरोना का कहर कम हुआ है, व्यापार जो है और चार धाम यात्रा भी जो है, तो डबल डोज के बाद सरकार को इस नीति पर ध्यान देना चाहिए प्रदेश।
अरे गुरु जी एनआई दिखा दो यार थोड़ी सी।
जरूर सरकार को, सरकार को अब कोरोना के नियमों का पालन करते हुए चार धाम की यात्रा की भी छूट देनी ही चाहिए, क्योंकि इस पूरी चुनौती के बीच में भी लोगों की रोजी रोटी जो है वो छीननी नहीं चाहिए। बस
महाराज जी एक आखिरी प्रश्न है। दिग्विजय सिंह ने आज आपको भाजपा का एजेंट बताया।
उसका उत्तर आज तक नहीं दे तो आज क्या दूंगा।